भाई साहब, भाई साहब बात को समझो, कोरी भाषणबाजी से बात नहीं बनेगी। आपको है ना
पैसा, पैसा,
पैसा नहीं भाई साहब, आपको
ताकतवर,
ताकत नहीं भाई साहब, आपको ना गाली देनी पड़ेगी, गाली, गाली, सरेआम सबके सामने गाली, तब बात बनेगी।
हाँ वो दे देता हूं। कुत्ता,
ये गाली है भाई साहब।
कम कमीना,
भाई साहब कुत्ता कमीना, इससे गंदी गालियां तो ना गर्लफ्रेंड अपने बॉयफ्रेंड को दे देती है। गाली भाई साहब, गाली अंदर से।
हम्म दुष्ट,
महाभारत चल रही है क्या भाई साहब यहाँ पे? दृष्टि गाली भाई साहब, गाली, गाली।
हम्म पचास करोड़ की गर्लफ्रेंड, कांग्रेस की विधवा,
ठीक है, लेकिन आपको कोई प्रधानमंत्री थोड़ा बनना है। और गाली भाई साहब, और कोई और गाली।
भाई छिना,
हाँ ये, ये और, और
मागत,
हाँ। ये भाई साहब, ये, यही तो चाहिए भाई साहब, जीत पक्की, बिना टिकट के जीत पक्की।
एक और, एक और गाली, अमीश देवगन।
हाँ ओ भाई साहब, इतनी गंदी गाली देने की जरूरत नहीं है, इसी से एमसीबीसी से काम चल जाएगा भाई साहब, पक्का।
पक्का भाई साहब, अब बहुत हो चुका है, अब तो मन कर रहा है कि ये पार्टी छोड़ दे।
लेकिन क्यों?
अरे हमने पार्टी के लिए क्या कुछ नहीं किया, हमारे बाप दादा ने तो कर्जा लेकर पार्टी की सेवा की, लेकिन हमें कोई पूछता तक नहीं, हमें कोई जानता तक नहीं। अरे हमने कभी अपनी जिंदगी में कोई गलत काम नहीं किया, बड़ों का आदर किया, छोटों को प्यार दिया, मां बहनों की इज्जत की, लेकिन ना कोई हमें सम्मानित पद मिला, ना टिकट, हमें तो जनता में प्रसिद्धि तक नहीं मिली।
यही तो गलती की भाई साहब आपने। आपने हमेशा संगठन की उन नीतियों को फॉलो किया जो सिर्फ दिखाने के लिए होती हैं, विज्ञापन के लिए होती हैं। आपके परिवार ने पार्टी की असली नीति को कभी पहचाना ही नहीं। अरे रमेश बिधूड़ी जी, उनको ही देख लो, संसद में गाली गलौज करके छाए हुए हैं जनाब। महिला आरक्षण बिल से ज्यादा, कनाडा इंडिया टेंशन से ज्यादा उन्हीं की चर्चा है हर जगह। Twitter के ऊपर तो रमेश बिधूड़ी जिंदाबाद ट्रेंड हो रहा है कल से। अरे ये तो कुछ भी नहीं, आपके पिताजी अगर मनोहर लाल खट्टर की तरह महिलाओं पर सरेआम बेहुदा टिप्पणियां करते तो क्या पता आज वो मुख्यमंत्री होते और आप मुख्यमंत्री के बेटे। अरे भद्दी भाषा बोलने वालों की तो पार्टी में इतनी इज्जत है, इतना सम्मान है कि हेमंत बिस्वा शर्मा को कांग्रेस से बुलाकर सीएम बना दिया मोदी जी ने। यहाँ आप लोग इतने साल से सभ्यता, संस्कार, संस्कृति, मर्यादा की पीपनी बजा रहे हो, आज तक एमसीबी बने हो क्या? बताओ। बृजभूषण शरण सिंह, उनके ऊपर देश की सबसे बड़ी खिलाड़ियों ने इतने बड़े बड़े आरोप लगाए तो उनका कद भी कितना बड़ा हो गया पार्टी की नजर में। आज तक प्रधानमंत्री मोदी की हिम्मत नहीं उनके खिलाफ एक शब्द बोलने की। अरे महिलाओं को, लोगों को सोशल मीडिया पर मां बहन की गालियां देने वाले को खुद मोदी जी Twitter पर, सोशल मीडिया पर फॉलो करते हैं। सोचिए, पार्टी में उन लोगों का रुतबा बड़ा होगा या आप जैसे लोगों का जिनकी पोस्ट पर गिनकर तेरह लाइक्स नहीं आते। अरे आप समझो, दुनिया को दिखाने के लिए कुछ और बोला जाता है और असल में कुछ और किया जाता है। अब दिखावे के लिए तो मोदी जी से बड़ा गांधी का भक्त तो पूरी दुनिया में नहीं है, लेकिन फिर भी गांधी के खिलाफ सबसे ज्यादा झूठ फैलाने वाले, गांधी को गालियां देने वाले कौन लोग हैं? मोदी जी के चहेते। बताओ, मोदी जी ने गोडसे की पूजा करने वाली प्रज्ञा ठाकुर को सांसद बनाया या नहीं बनाया? आज के जमाने में भाई साहब ये संस्कार वंस्कार नहीं चलते। आजकल तो सोसाइटी में भी ऐसे बाबाओं को कोई रिस्पेक्ट नहीं देता जो धर्म, सहिष्णुता, प्रेम, त्याग, तपस्या, सत्य, मानव हित, प्रभु प्रेम की बात करते हैं। अरे आजकल तो पूजा भी उन बाबाओं की ज्यादा होती है जो मारकाट, दंगे, पाखंड और गाली गलोच की भाषा बोलते हैं। आज तो बहुत सारे गोभक्त वो लोग बने हुए हैं जिनकी सात सात पीढ़ियों में किसी ने गायें तक नहीं पाली। हिंदू रक्षक उन्हें समझा जाता है जिन्होंने गीता और वेदों की जिल्द तक नहीं पढ़ी। इतिहासकार वो लोग बने बैठे हैं जो प्यासे कौवे की कहानी भी नकल मार कर लिखते थे। पत्रकार वो लोग बने हुए हैं जिन्हें तीसरी क्लास के सिलेबस से कोई सवाल पूछ लो तो मिर्गी के दौरे पड़ जाएंगे। सोचिए, ऐसे माहौल में अगर आप विनम्रता, शिक्षा, शालीनता का झुंझुना बजाएंगे तो आपको कोई मेले में भीख भी नहीं देगा। आप टिकट की उम्मीद कर रहे हो?